हेलो फेंज वेलकम बैक टू मैं राजेश पास्वान और आज की वीडियो है वह बहुत बहुत दिल तोडने वाली वीडियो एक देवकूफ इंसान है हम उसके बारे में में आगे लगे बात करेंगे मेरे ही एक बड़े ही अच्छे सब्सक्राइबर ने मुझे आज ही शाम को इस्टाग्राम पर यह वीडियो रेकिमेंड करी है और इसका सिर्फ टाइटल पढ़के ही मैंने इसको चूज कर लिया मैं काई भाई इस पर बात करनी कड़ेगी कुछ बेवकूफ हैं जो बस फालतू में रेशिजम को जो प्रमोट करते रहते हैं और वैसा ही एक बेवकूफ मिला है नया नया आज हम उसकी बात करेंगे सो यह वीडियो है इसकी टाइटल में लिखा हुआ अरस्ट पारस सिंग फॉर प्रमोर्टिंग रेशिजम अगेंस अरु अब मुझे देखो इस पूरी वीडियो के बारे में नहीं पता है ठीक है मैंने भी आप तक वीडियो नहीं देखी है इसके टाइटल में ही है कि बाई कुछ जो बंदा है अरस्ट मतलब यह जो पारस सिंग है कुछ उसने कुछ ऐसा बोल दिया है जिससे रेसिजम जो है इनकीज हो रहा है ठीक है अगेंस्ट हमारे जो अरुनाचल के जो भाई-बेहन है कि मैंना सभी मैं ऐसे लोगों के मुझे बहुत गुरसा आता है मैंने अब तक वीडियो नहीं देखी है पर जिस वीडियो जिस बंदे की यह वीडियो है उसने ऐसा टाइटल डाला है तो उसने कुछ सोचके ही जो है मतलब डाला होगा इस जो पारस सिंग ने जूर कोई ऐस सब्सक्राइब की होगी इसलिए मैं शको क्योंकि मैं शूरू में ही देखने से पहले ही बेवकूफ इसलिए बोल रहा हूं कि यह जो जिनकी यह वीडियो है वो एक ब्लॉगर है और मैंने इनकी कुछ वीडियो देखी है तो मेरा मेरा इन पर तासे जो है टस्सा है यह अप फड़ा फड़ वीडियो को शुरू करते है और उसके बाद देखेंगे क्या है इस पूरी की पूरी जो वीडियो में वैसे ही यह आपको जो वीडियो है वो मिल जाएगी लेंजिंग वीकली पे यह एक यूटूबर है अरुनाचर परदेश के और बहुत अच्छे फड़ा फड़ इनकी वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है इस पूरी वीडियो में जास्ता देखेंगे नमस्कार दोस्तो मेरा नाम लेंजिंग दॉमिंग है मैं अरुनाचर प्रदेश से हूँ और मैं एक इंडियन हूँ श्याद आपको सुनके इनकी जासली भी तो इंडियन से हमें भी तो रहने कहा के हमें भी तो बोलने कहा के ना हम 2021 मी जी रहे हैं और हम सभी इंडियन को यह बात पता होनी चाहिए कि अरुनाचर प्रदेश भी इंडिया का ही एक स्थेट है तो मैंने जो आपी बात बोली क्यू बोला मैं बताता पारश सिंह की जिसका यूट्यूब में गेमिंग चैनल है and he has around more than 4,50,000 subscribers and these numbers are enough to influence many people और जसा कि आप सभी को बताए कि last year Indian government ने PUBG को बैंन किया था और इस साल शायद PUBG वाबस आने वाली है तो हमारे state के एक MLA sir Mr. Nino Ering ने PUBG unban को पोस्ट करते हुए मोदी जी को tag करते हुए, request करते हुए, tweet कि PUBG को unban नहीं होने दिया जाना चाहिए India में ये point देते हुए कि PUBG game हमारे इंडिया के security and citizens के privacy के लिए एक बड़ा threat है तो उसी unban वाली बात से triggered होके ये लड़का पारश सिंह ने अपने channel पर एक video डाला और video का title आप screen पर देख सकते हो, और उसमें हमारे MLS और से disagree करते हुए ये बोला After now, मतलब 100 में से 90% games में Tencent के share रहते हैं क्योंकि वो high gaming company है, सबसे बड़ी gaming company है, तो उसके share तो रहेंगे और इसने notice के अंदर यही चीज़े लिखे हैं कि PUBG Mobile को ही relaunch किया जा रहा है नेम चेंज करके, गन के नेम भाई गन के नेम तो चेंज ही नहीं हो रहे है, कौन सी कहा से information निकाल रहे हो तुम है, मतलब कुछ भी, यहां पर हम PUBG वालों के साथ officially जुड़े हुए हैं, हमें ही नहीं पता भाई, गन के नाम भी चेंज हो रहे हैं सिरफ PUBG का नेम चेंज हो रहा है और हलके फुल के चेंजिस हैं अंदर, 18 साल वालों के लिए और 2-3 चेंजिस हो रहा है जो कि अभी हम नहीं बता सकते हैं, जब गेम आएगी तभी सब के सामने आएगा, मतलब इनको अपनी तरफ से सब कुछ पता चल दा है यहाँ पारस ने जो बलाव उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसका खुद का नौलेज है, अपना अपिनियन है, बट इसमें भी पारस हमारे MLA सर को तुम बोल के एड्रेस कर रहे हैं, बट कोई नहीं, इसमें भी कोई नहीं परसनेली उसको बहुत जादा गुसा आया होगा, इसलिए उसने तुम बोल जाओ गया MLA को, ठीक है, या तक हम एगरी करते हैं, क्योंकि अगर्टिंग तो पारस उसके पास दुनिया भर का नौलेज है, बट कोई नहीं, उसमें प्रॉब्लेम नहीं था, प्रॉब्लेम कहां से शुरू हुई है, आप ये स्टेटमेंट सुन इसमें भी मुझे एक भी इंडियन नहीं लग रहा, अब शायद अरुनाचल प्रदेश के बंदे ही ऐसे दिखते हूं, मुझे नहीं पता मैं कभी मिला नहीं उन से, तो इस वाले स्टेटमेंट में पारस ने MLSR के फोटो को जूम किया, और बाकी अरुनाचली लोगों का दिखाया, और बोला कि ये लोग किस एंगल से इंडियन लग रहे हैं, और इस स्टेटमेंट में पारस अपने audience को मिस्गाइट कर रहा है, हम अरुनाचली लोगों को non-Indian बोलके on the basis of our looks, और यही से शुरू होता है इस जनाप का racism, देखो सीधी से बात है, अगर कोई इंड इंडियन बंदा दिखने में dark color का है, तो क्या हम उसे African बोलेंगे, नहीं ना, तो उस बंदे की उसमें कोई गलती नहीं कि वो दिखने में dark है, तो उसी तरह हमारी भी कोई गलती नहीं कि हम दिखने में ऐसे हैं, तो यह जो बंदा है पारस सिंग, वो अपने statements है, साफ साफ racism फैला रहा है, और यहीं तक नहीं रुपता, आप आगे दिखे, और इनका नाम पढ़ो भाई, मुझे तो यह Indian नेम लगी नहीं रहा है, यह नाम मुझे पढ़ने में भी नहीं आ रहा है, मैं पढ़ना भी नहीं चाहता, अभी हमारे नाम का मजग उड़ाते हुए racism फैला अठी का बहुत बड़ा इंडिया है हमारा जैसा कि आप सभी को बता ही है, और यहां पर मुझे अरुनाचल परदेश दिख क्यों नहीं रहा है, और यह तो चाइना की साइड में है, यह रहा कोने में अरुनाचल परदेश, इसके उपर भी Chinese cities हैं, साइड में भी Chinese, मतलब य चाइना वालों का ही है, एक तरह से उनी के साथ ही है, हलका फुलका टच होता है, यह साला इंडिया में अब दिखाते हुए पूछता है कि आरुनाचल कहा है, और यह रहा है, अरुनाचल के साइड में Chinese cities है, मतलब चाइना वालों का ही है, अरुनाचल, एकॉर्टिंग तो अरुनाचल के लिए है, अरुनाचल के लिए है, हम नौर्टिस वालों के लिए है, अरुनाचल के लिए है, अरुनाचल के लिए है, जो कि Chinese जैसा दिखता है, वो कौन होता है, PUBG को बैन कराने वालों, तो उसी रिजन से पारस भाई साइड ने यह वीडो बनाया, और प्रूफ करने में लग गया, कि हम अरुनाचल है लोग Chinese होते हैं, अपना गुसा जाहिर कर आया है, यह बस हम अरुनाचले लोग face नहीं करते हैं, हम पूरे नौर्दीस्ट वाले face करते हैं, पारस जयसे लोग के बज़े से ही हम नौर्दीस्ट और बाकी अस्ते लोग बाग बाई उनके भाईचारा का रिलेशन है, वो खराब होते हैं, हम सब गिशन को दिल और दिम तु एक सच्चा इंडियन नहीं हो सकता है जो हमारे देश के लोगों को डिवाइट करने की कोशिश कर रहा है तो वीडियो को चुन्टूट करने से पहले मैं अपना उपिनेन बता देना चाहूंगा आपसे भी को सब्सक्राइबरस का यूट्यूब चैनल है वो काफी बड़ा है ही एस अराउंड मोर देन 4,500,000 सब्सक्राइबर्स जिसके तुरू वो कई मासूम बच्चों को गलत वे में इंफ्लूंस कर सकते हैं और ऐसे चैनल का exist करना हमारे लिए किसी खत्रे से कम नहीं है जो बहुत racism फैलाता हूँ जो hatred फैलाता हूँ तो इस चैनल को तो बैन होना ही होना चाहिए तो मैं इस चैनल को बैन करने का तरीका आप लोगों को बताता हूँ सबी लोग उसके चैनल को रिपोर्ट करें मैं उसके चैनल का link description में दे दूँगा और वीडियो का भी लिंक description में दे दूँगा क्या पता मेरे वीडियो डलने तक वो शयद अपना वीडियो रिमूफ कर दे बट यह आपके हाथों में है कि आप उसके चैनल को रिपोर्ट कर सकते हो कि नहीं तो प्लीज ऐसे चैनल को रिपोर्ट कीजे जो हैड़ेट फैलाता हो एतने भी इंडियन लोग देग रहे हैं जो हम एरन अचली लोगो को झो हम नौर्थीस के लोगो बाई मानते हैं या फिर लोगों अपने मानते हैं अपने इंडिकन मानते हैं प्लीज इस चैनल को रिपोर्ट कीजिए इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए इतना शेयर कीजिए कि जो पारस का YouTube एकाउंड है वो बैन हो जाए और लास्लिय मैं आपने नॉर्थीस्त के लोगों से बोलना चाहूंगा कि बतलाओ एक दिन जरूर आएगा आप लोग प्लीस डिसाटन मत होए ऐसा होता है लाइफ में डिसाटन मत होए बस उस चैनल को रिपोर्ट कीजे और दिखा दीजे कि हम में कितनी युनिटी है हम पूरे इंदी वाले उनिटी है तो इसके साथ मेरा आज का व्लोग काता है थैंक्यू फोर वाचिंग जय हिंद वंदे मातरा है नुयोर्ण और विल्टी इंदी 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 वाले हैं क्योंकि कल से एक न्यूस वायरल हो रही है कि बैटल ग्राउंड मोबाईल इंडिया बैन करने वाले हैं इंडिया के अंदर तो भाई साब लॉंच तो पहले जिस चीछ को अबी तक लोंची नहीं किया उसको तुम बैन कैसे करवा सकते हो चलो माल लेते हैं की भाई ये कुछ कर रही है । हम छो एक ट्वेट पर एक महाश्या मःस और यह कहां पर लेते हैं पहले हम अरुनाचल परदेश ओके अरुनाचल परदेश के यह महाशे हैं इन्होंने रिक्वेस्ट किया है नरेंदर मोदी जी से कि अलाव मत करें बैटल गराउंड मोबाइल इंडिया को और यह इंडिया की स्रिक्योर्टी के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है ओके ठीक है इन्होंने लिखा उनके अंदर शेयर्स हैं इनके शेयर्स मतलब पैसा इन्वेस्ट किया हुआ इन्होंने और टैंसेंड जो है वह हमारे जो डाटा है वह चाइनिस गोवर्मेंट को दे सकती है ठीक है अपनी मर्जी से ही मतलब कुछ भी टैंसेंड को तो निकाल दिया भाई उसके जो शेयर ह कितनी गेम्स में उसका नाम है बाई ऐसी कोई गेम ही है जिसके अंदर क्राफ्टन ना हो मतलब सो में से 90% गेम्स में टैंसेंट के शेयर्स रहते हैं क्योंकि वह गेमिंग कंपनी है सबसे बड़ी गेमिंग कंपनी है तो उसके शेयर तो रहेंगे और इसने नोटिस के पर हम PUBG वालों के साथ ओफिशिली जुड़े हुए हमें ही नहीं पता भाई गन के नाम भी चेंज हो रहे हैं सिर्फ PUBG का नहीं चेंज हो रहा है और हलके फुल के चेंजिस हैं अंदर 18 साल वालों के लिए और 2-3 चेंजिस हो रहे हैं जो कि अभी हम नहीं बता सकते जब गेम बाकि उसके बाद इनकी बैनर वाली फोटो भी देख लेते हैं इसमें भी मुझे एक नहीं नहीं लग रहा है अब शायद अरुनाचल परदेश के बंदे ही ऐसे दिखते हूं मुझे नहीं पता मैं कभी मिला नहीं उन से बाकि उसके बाद चलो यह भी देख लिया हमने और अरुनाचल परदेश को मैप में सर्च करते हैं यह हमारा इंडिया है बहुत बड़ा इंडिया है हमारा जैसा कि आप सब्सक्राइब और यहां पर मुझे अरुनाचल परदेश दिख क्यों नहीं रहा भाई सिर्फ कूल बनने के लिए इतनी इतर को गया अरे यार यह यह त इतनी दूर से बहुत बढ़िया कि आपने ट्वीट करके हम आपके अभारिया आपने इतना हमारे देश के लिए सोचा बट आपको सोचने की जरूरत नहीं है बहुत बड़े-बड़े बंदे बैठे हैं हमारे देश के लिए सोचने के लिए बाई मिनिस्ट्री ऑफ एलेक्ट्रोनिक्स ने बैं किया पैसे लेके अन्रबेगा बैं किया उनको क्या मिलियन ्डॉलर्स दे दिये का बबबजीवालों ने बाइ कुछ सोच समझ की अन्हों ने शरते रखी होंगी और उन चर्तों को PUBG वालों ने फोलो किया होगा जो जो डिटेल्स उन्होंने मांगी होंगी उन्होंने दी होंगी जो भी इनके बीच में बात्चीत हुई है वो तो हमें नहीं पता मिनिस्ट्री ऑफ एलेक्ट्रोनिक्स ने बैन किया था उन्होंने अन्बैन कर दिया उनके बीच में क्या डील हुई है या फिर कैसे कैसे कौन कौन से टर्मेंट कंडिशन रखी गई है ऐसे थोड़ी एक गेम बैन हुई और आठ महीने बाद अन्बैन हो रही है और कोई ललू मेरे मूर से कुछ गलत रिकल जागा छोड़ो मैं इतना ही बोलना चाहता हूं कि बाई देखो किसी के भी ट्वीट करने से कुछ नहीं होने वाला है ठीक है ना जो करना है वो गोर्मेंट ने करना है और गोर्मेंट ने किया था ठीक है उसके बाद उन्होंने अप्रूबल हासे दी तब ही टीजर आ रहे हैं तब ही ट्रेलर आ रहे हैं तब ही गेम प्लेय श्टर पर आ चुकी है बस रीलीज होने वाली है प्री डिष्यलेचन चालू होगई है बस रीलीज होगी इंस्ट्रोल या आजेंगा डाwn लोड करके करेंगे ठीक है ना बाकि जो होगा यार इन्होंने कभी ट्वीट किया या नहीं किया मुझे नहीं पता अचानक से इनको याद आई कि पबजी दोबारा से आ रही है तो मैं हूँ भाई बाहु बनके जाता हूं आगे और बैन करवाओंगा करवालो भाई बैन करवालो देखते तुमारे करने से कितना कुछ हो जाता ह बागे देखते हैं आगे क्या होता है मेरे साब से तो कुछ होने नहीं वाला इनके कुछ करने से बागे मिलते है नेक्स्ट वीडियो में मैंने सोचे इसके ओपर एक वीडियो बना दू क्योंकि काफी सारे बंदें बोल रहती कि भाई बैटल गरण मोबाईल इंडिया फिर से बैन होने बाला भाई देखो परमीशन मिल चुकिया तभी ट्रेलर है ना परमीशन ऐसे तो मिली नहीं तो टैंशन मतलो गेम जल्दी आपको मिलेगी प्लेय स्टोर पे बागे देखते क्या होता है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में सही इंसान पारस सेंख जो भी नाम है इसका है जमाई बेव को है इसे बेसिक जो जो मोरल वैल्यूस किसी अच्छे इंसान में होने चाहिए वो उसमें लेंगे वो जिस बाई साब की यह वीडियो है मिस्टर लेंजिंग की विल्कुल एक बात बहुत सही कही है जिससे मैं 100% ही करता हूं हो सकता है यह पारस जो है वो अच्छा गेमर हो पर अच्छा इंसान बिल्कुल महीं है किती बत्तमीस जो है बात कर रहा है वो अर्वरांचर कर रहे हैं वो जो MLA है और उनके पास एक अच्छी सी पोजिशन है और वो तेज से तो बहुत अच्छे है और वो देश को रूल करने में हल्प करने है ठीक है तो PM के पास कुछ भी बोलने का उनके पास पूरा पूरा राइट है ठीक है और तुझे नहीं बताना है मतलब हो कि हुआ है कै उनको क्या बहुदना चाहिए कि अुकि ऑड़ा की जाती है कि जो सारे कि नौर्थ इसको चोरके पाके सारे जो जो इंडिन्स है वो नौर्थ के लिए मैं ऐसी भावना या फिर मौनब ऐसे हीट वाले क्यार करते हैं और अपना भाई बहन सब कुछ बांते हैं आप सब भी मनलब उतने ही इंडियन्स हो जितने हम हैं हिंदी आना या हिंदी जैसे नाम होने कोई जूर नहीं है कोई जूर नहीं है बिल्कुल नहीं है यह बिल्कुल भी कोई क्रेटरिया मतलब नहीं है किसी को यह जज करने का की की कोई इंडियन है कि नहीं मैं बिल्कूल एगरी करता हूँ इसको सबक सिखाना बहुत बहुत जोड़ी है चैनल पे जाओ मैं भी अपनी वीडियो पे इसके चैनल का लिंक डाल दूँगा रिपोर्ट करो और इसकी इंस्टागराम बेगारा का भी जो लिंक होका वो भी डाल दूगा ठीक है जाओ अच् कोई तमी जाएगे कि भाई देश के किसी रेप्रेजेंटिब्स के बारे में कैसा बोलना चाहिए या फिर देश के किसी स्टेट के लोगों को को इससे मतलब जो है कैसी बात करने चाहिए कितनी बतमी जैसे इंसल्ट कर रहा हूँ अलब उन MLA साथ की भी और मतलब उनकी लो जो पैना हुआ है और कितना कितनी बत्ती में जीगरी है सुझा मैं तो मन कर रहा है न कि यह सामने होता तो थर्द हता मैं से लिए खुद की शेकल लेगी है वो वर्ड बोला इंचाहता पर लग तो वही रहा है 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 वह ही चलिए इन जैसे बेवकूफों पर ज्यादा ध्यान देने की जूर्ट नहीं है मैं आपसे बार बार गह रहा हूं सभी इंडियन्स वैसे नहीं होते प्लीज इसको देखके बाकि इंडियन्स को आप लोटिस वाले जज्मत कर ले न ठीक है बहुत सारे इंडियन्स अब को पता है कि नौर्थ इस्ट में क्या कुल्चर है कैसे लोग है और वो हमारे जितने ही इंडियन है पर सही में यार क्या करूं मैं जैसे लोग का रिपोर्ट करो बस रिपोर्ट करो इसके चैनल को चलिए अब विडियो को खत्म करते हैं किसी सैट भड़े नोट से अब बनते हैं अगली वीडियो पर तक के लिए हवाए टेक केर और सेफ रहिए